राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है। राजस्थान की लोक कथाओं पर आधारित कार्यक्रमों की श्रृंखला के अंतर्गत कार्यक्रम ठाकुर ज़ालिम सिंह।
राजस्थान राजाओं और ठाकुरों का गढ़ रहा है। किसी ठाकुर की शान उसकी तलवार के दबदबे से मानी जाती और इसी से किसी के साहस या पराक्रम का अनुमान लगाया जाता था। हाँ, तो जो कहानी हम आज सुनाने जा रहे हैं, वो राजस्थान के सबसे रेतीले इलाके जैसलमेर की है। बहुत दिन पहले की बात है बच्चों, जैसलमेर में एक ठाकुर हुआ, जिसका नाम था ज़ालिम सिंह। जैसा नाम वैसा गुण, यानी कि वो सचमुच बड़ा जालिम था। उसके नाम से रोते हुए बच्चे चुप कराए जाते थे। उसने अपने चंद चुने हुए सिपाहियों के साथ प्रजा पर तलवार का दबदबा जमा रखा था। जरा सी बात पर किसी को बंधवा कर पिटवा देना, किसी राह चलते को लुटवा देना, खेत ज़मीन छीन लेना उसके लिए बाएँ हाथ का खेल था। एक दिन अचानक उसे सूझा कि क्यों न जैसलमेर राज्य की सीमा के बाहर भी अपना दबदबा बढ़ाया जाए। तो उसने राज्य में ऐलान करवाया।
सुनो सुनो सुनो। चंद्रमा की चमक और सूर्य की तपन सा तेज रखने वाले ठाकुर ज़ालिम सिंह जी जैसलमेर राज्य का विस्तार करने के लिए रण संग्राम पर निकलना चाहते हैं।
अरे कमाल हो गया भाई ये क्या हुआ?
हर खासो आम को इत्तला दी जाती है कि 16 साल की उम्र से लेकर 50 साल की उम्र का हर मर्द फौज में भर्ती हो।
ये क्या गजब हो रहा भाई?
जो तलवार नहीं उठा सके, वो घोड़ों की साज संभाल, सेना की देखभाल करेंगे। इस हुक्म को ना मानने पर सजाए मौत दी जाएगी। सुनो सुनो सुनो।
अरे भाई सुना तुमने?
जुल्म है जुल्म।
अरे नहीं भाई नहीं मैं नहीं है अरे।
अरे अरे फांसी लटका देगा हैं? क्या करें?
कह रहा है सजाए मौत?
हाँ जालिम सिंह नाम है उसका।
ठाकुर जालिम सिंह।
हाँ जी, हर समय संग्राम करने की धुन सवार रहती है।
हाँ देखो।
अरे सुना अरे सुना लाला तुमने ये मुनादी वाला क्या कहता है? हे भगवान अरे भाई हम ठहरे किसान। अरे हमें तो अपने हल से काम पड़ता है और अब अब ये ठाकुर हमें तलवार उठाने को कहते हैं, हैं? अरे जरा तो रहम खाओ। सूखे के मारे वैसे ही फ़सल चौपट हो रही है भैया हैं?
और क्या राज्य में दो साल से अकाल पड़ रहा है।
हाँ।
लोगों से कुएँ खोदने को तो नहीं कहता तलवार उठाने को कहता है। अरे मुझसे तो तलवार उठेगी नहीं। सो अब इस उम्र में घोड़ों की सानी करवाएगा। अपनी दुकान पर ताला लगाकर फौज में भर्ती होने चलूँ।
तुम ठीक कहते हो लाला, इस जालिम सिंह का विनाश अब निकट है, तभी तो बुद्धि भ्रष्ट हो गई है। भला बताओ, राज्य का विस्तार करने के लिए उन पड़ोसी राज्यों पर धावा बोलेगा जो कल तक हमारे मित्र रहे हैं जी। हम शास्त्र पढ़ने पढ़ाने वाले अब इसके इस कुकर्म में भी साथ दें? नहीं नहीं नहीं, मुझसे नहीं होगा भाई ये।
अरे ब्राह्मण देवता, क्यों अपनी जान गंवाने पर तुले हो? नहीं जाओगे तो ये जालिम तुम्हें तो फांसी पर लटका ही देगा, तुम्हारे बीवी बच्चों को भी सताएगा।
ये क्या कह रहे हैं? ये तो जुल्म है जुल्म।
अरे भाई सुना तुमने? अरे नहीं भाई नहीं मैं नहीं है अरे ओ हाँ।
अरे अरे फांसी लटका देगा हैं? क्या करें? कोई बात है? ये तो सरासर जुल्म है जुल्म अन्याय।
और इस तरह बेबसी और लाचारी में बंधी ठाकुर ज़ालिम सिंह की सेना राज्य का विस्तार करने निकल पड़ी। आस पड़ोस के छोटे-छोटे राज्यों पर विजय प्राप्त करना ज़ालिम सिंह के लिए कौन मुश्किल काम था बच्चों। उसने पड़ोसी ठाकुर दिग्विजय सिंह पर हमला बोला। कहाँ ज़ालिम सिंह, कहाँ उसकी सेना और कहाँ दिग्विजय सिंह और उसके मुट्ठी भर सिपाही। बस क्या था, बेचारे लड़ाई हार गए। लेकिन बच्चों, इस जीत से ज़ालिम सिंह में और अहंकार भर गया। अब उसने बीकानेर पर हमला करने का ऐलान किया। बच्चों, एक तो बीकानेर बड़ा शक्तिशाली राज्य था, दूसरा वो बड़ी दूर था और तीसरा रास्ते में बड़े-बड़े मरुस्थल पड़ते थे। लोगों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन ज़ालिम सिंह तो ज़ालिम सिंह, न माना न माना बच्चों। और 200 ऊंटों के काफिले पर मशकों में पानी भरवा कर चल दिया बीकानेर फतेह करने।
अब रास्ते का हाल सुनो। सूरज दिन भर आग उगलता तो रेत तप कर लोहा बन जाती। रास्ते पर धूल के बवंडर चलते। इतनी आंधी उठती कि आँखों में लगता रेत ही रेत भर गई हो। ऐसे में बच्चों, जो रास्ता पंद्रह दिन में पूरा होना चाहिए था, वो बीस दिन तक पूरा ना हो सका। फिर क्या था? धीरे धीरे खाने पीने का सामान खत्म होने लगा। पानी कम पड़ने लगा। बच्चों, ये हालत देखकर जालिम सिंह का मंत्री सज्जन सिंह तो घबरा गया। उसने अपने राजा से कहा,
अन्नदाता, जान के अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ।
हाँ हाँ कहो मंत्री जी।
अब वापस लौट चलिए महाराज, नहीं तो हम सब की जान के लाले पड़ जाएँगे। जब खाने पीने का सामान ही खत्म हो गया तो सेना क्या लड़ेगी? और लड़ेगी तो तब जब वहाँ पहुंचेगी। मुझे तो डर है महाराज कि कहीं रास्ते में ही हमारे सैनिक दम ना तोड़ दें।
मंत्री जी, हमारा नाम ठाकुर ज़ालिम सिंह है। हम बढ़ाया हुआ कदम पीछे नहीं हटाते। मयान से निकली तलवार मयान में वापस नहीं रखते। ये कायरता की बातें हमसे ना करो, समझे मंत्री जी?
जैसी आपकी इच्छा अन्नदाता।
लेकिन बच्चों, जालिम सिंह की जिद के आगे किसी की एक न चली। कारवां बढ़ता गया और लोग भूख प्यास से मरते रहे। एक दिन अचानक बड़े ज़ोर की आंधी उठी। इतने ज़ोर की, इतने ज़ोर की कि घबराकर ऊँट भी बिदक गए। हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था। सारी सेना तितर-बितर हो गई। जालिम सिंह का ऊँट भी उसे लेकर भाग खड़ा हुआ। तीन घंटे तक बच्चों ऊँट बिना रुके चलता रहा, चलता रहा, चलता ही रहा। जालिम सिंह की फौज पीछे छूट गई, लिहाजा पानी की मशकें भी पीछे रह गईं। आंधी रुकी तो जालिम सिंह को पता चला कि वो इस रेगिस्तान में बिल्कुल अकेला है। जैसे जैसे बच्चों सूरज चढ़ रहा था, प्यास के मारे जालिम सिंह की हालत खराब हो रही थी। उसका गला प्यास के मारे सूखा जा रहा था, आंतें ऐंठ रही थीं, आँखें बाहर निकल रही थी। उसे बार-बार धोखा होता कि सामने सामने पानी भरा तालाब है, लेकिन लेकिन पास जाता तो देखता कि रेत ही रेत है। सूर्य की रोशनी में रेत के कण चमककर ऐसा ही धोखा पैदा करते हैं। बच्चों, इसी को मृग मरीचिका कहते हैं। ज़ालिम सिंह को लगा कि अब उसकी मौत निश्चित है। तभी उसके कानों में एक आवाज़ पड़ी।
लगता है भटक गए हो मुसाफिर। पानी चाहिए?
हाँ, हाँ, तुम कौन?
हाँ?
पानी पानी।
आँखें खोलो। बोलो कौन हो तुम?
मैं मैं जैसलमेर का ठाकुर ज़ालिम सिंह हूँ।
ज़ालिम सिंह।
इस रे, रेतीले इलाके में भटक गया हूँ। प्यास से मेरा दम घुटा जा रहा है। थोड़ा सा पानी मिलेगा।
पानी? पानी तो सिर्फ़ मेरे कमंडल में है, फिर कोसों दूर तक पानी नहीं है।
पानी।
लेकिन तुम तो ठाकुर ज़ालिम सिंह हो, जिसकी तलवार से लोगों की रूहें कांपती हैं। अपने लिए पानी का इंतज़ाम नहीं कर सकते?
<laughs> मज़ाक छोड़ो बाबा, पानी पिला दो। मैं मैं तुम्हें माला माल कर दूँगा। मांगो मांगो इस पानी की कीमत। मेरे पास बेशुमार दौलत है, हीरे जवाहरात हैं। थोड़ा पानी पिला दो, पानी पानी।
तुम ठीक कहते हो ठाकुर। इस रेगिस्तान में पानी की हर बूंद बड़ी कीमती है और तुम खरीदने की ताकत रखते हो। तो बताओ क्या कीमत दोगे इस पानी की?
जो कुछ भी तुम मांगो, हाँ, जो कुछ भी मांगो।
अच्छा तो ऐसा करो,
हाँ,
इस पानी के बदले तुम अपना पूरा राज्य और खजाना मुझे सौंप दो।
हाँ, हाँ।
कहो, पिलाऊं पानी?
ठीक है, ठीक है, मुझे मुझे मंजूर है, मुझे मंजूर है। हाँ, बस बस पानी पिला दो, पानी, हाय हाय, पानी पिला दो।
लो ठाकुर, लो लो, बुझाओ अपनी प्यास। लो।
वाह वाह वाह, कितना मीठा पानी है। मेरे तो प्राण ही लौट आए। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद भिखारी।
भिखारी भिखारी तो अब तुम हो ज़ालिम सिंह।
क्या
हाँ, तुमने अभी अभी पानी की इन बूंदों के बदले मुझे अपना सारा राज्य और खजाना सौंपा है। अब मैं राजा हूँ और तुम भिखारी।
है?
हाँ, ये तो सच है।
क्यों? राजपाट देखकर बचता रहे हो?
नहीं बाबा नहीं, अगर तुम पानी ना पिलाते तो मैं मर ही जाता। तब क्या होता इस राजपाट का? फिर मैंने तुम्हें वचन दिया है, वचन से थोड़े ही लौट सकता हूँ।
<laughs>
अरे हंस क्यों रहे हो बाबा?
हंसू नहीं तो क्या करूँ? मैं तुम पर हंस रहा हूँ।
मुझ पर? मगर क्यों?
तुमने अपना दीन ईमान छोड़कर अपनी प्रजा पर अत्याचार किए, सैकड़ों लोगों का खून किया, अपने पड़ोसी राज्यों को लूटा, तब कहीं जाकर ये दौलत इकट्ठी की, है कि नहीं?
हाँ हाँ, तुम ठीक कहते हो बाबा।
और ये सारी दौलत दे दी किसके लिए? दो बूंद पानी के लिए।
हाँ, ये तो सच है।
ज़ालिम सिंह बूढ़े जोगी की बात सुनकर दंग रह गया। ये तो ये तो सच था। ऐसा सच जिसने ज़ालिम सिंह की आँखें खोल दी। वो वो जोगी के पैरों पर गिर पड़ा।
आप धन्य हो बाबा, आप तो सचमुच ईश्वर का अवतार हैं। आपने मुझ जैसे अज्ञानी को ज्ञान दिया। मुझे अपने पापों का प्रायश्चित करने की राह बताओ।
तो उठो और जैसलमेर वापस जाओ, अपना राजपाट संभालो। तुम ठाकुर हो, दया और न्याय के साथ प्रजा का पालन करना ही तुम्हारा धर्म है और यही प्रायश्चित भी।
आप धन्य हैं बाबा।
बच्चों, ज़ालिम सिंह वापस जैसलमेर लौट गया और लौटकर उसने बूढ़े जोगी के कहे अनुसार पूरे न्याय और दया के साथ राजकाज संभाला।
Thakur Zalim Singh. अभी आप ये कार्यक्रम सुन रहे थे। आलेख एवं निवेदन रमा पांडे, विषय संयोजन ममता गुप्ता, कलाकार देवकी नंदन पांडे, राम मैनी, शांति एस कालरा, दिनेश वर्मा, सुरेंद्र कौशिक और प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यांकन राजेंद्र प्रसाद और सतीश लाडे, निर्माण सहयोग वंदना निगम, निर्माण एवं प्रस्तुति रमेश रानी शर्मा तथा परियोजना निर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा।